तो गैस कैसे आई हो अच्छे होंगे तो हमेसा की तरह अभी एक content और है हमारा तो जो आज का हमारा content है मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपने देखा ही होगा काभी सारी वीडियो और फिर भी मैं यहाँ पर दिखाने कोशिश करता हूं कि यह हमारे पास GU का F320 model है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो GU का यह हमारा है F320B यह हमारा model है मैं आभी आपको दिखा दोगा यह मैं आभी यहाँ पर रख देता हूं साइड में फिलाल यह hangon logo पर है तो hangon logo हम कैसे कैसे इसको फार्ट आउट कर सकते हैं हम वहाँ पर बात करने वाले हैं जरूरी नहीं कि आपने सारी सीज़े देखी मैं यहाँ पर वीडियो के लास्ट इंड में आपको इसका सारा procedure बताने वाला हूं कि आप इसको क्या क्या procedure कर सकते हो step by step तो फिलाल यह phone अ मैं इस वीडियो में mention करूंगा तो वीडियो को लास्ट इंड जरू देखीगा तब मैं आपको बताऊंगा लास्ट फाइनली की सबसे step 1 क्या करना है फिर step 2 क्या करना है सारी चीज़ें मैं यहाँ पर बताने वाला हूं तो वीडियो को चलिए start करते हैं फिलाल यह देख सक लगते हो तो यह 320 आप को पता है तो आप वीडियो को skip कर सकते हैं नहीं पता है तो वीडियो को लास्ट इंड तक जोरू देखीगा तो चलिए फाइनली मैं इसकी बैटरी को रिमूफ कर देता हूं एक बार और इसके मॉडल्स को आपको दिखाने की कोसिस कर देता हूं तो तो इसी क्या क्या करने वाले है आगर आप पस लगो आता है ते अपको सबसे पहले इसको फ्लैस करना है है तो फ्लैसिंग का बहुत इजी तरीका मैं आपको जिसमें कि आपको सारी चीजें आपको आजाएंगी तो फ्लैस करने के लिए हमें सबसे पहले जुरूत होगी फाइल की तो यह दिके हमने फाइल डाउनलोड करके रखा हुआ है आप अपर आप देख सकते हो फायरस तो आपके पास अगर टूल की यूटी है तो उससे वेटर कुछ भी नहीं है मेरे पास तो यूटी है तो मैं यूटी यूज करो फ्रेंड क्योंकि यूटी में काफी सारी चीजे जाते हैं बहुत इसी है बहुत स्टाप बाइस टेप आप यहां पर काम कर पाते हूं चलिए मै यूटी को उपन कर दिया हो जाएगा और यह वन क्लिक में फ्लैसिंग हमारी कंप्लीट हो जाएगी गाइस तो चलिए फटा फट करते हैं तो और उसके बाद मैं फिर से बात कर रहा हूं कि अगर मान लीजी सपोज यहां पर डिवाइस में खूल कर रखें जिससे हमारे यह चयवाहे रही है फटाट्स नहीं मारी फेज़ करें लिए हैं यह नहीं जिसको देख सकते हैं आफ यह आप हो जो स्टाव सबस्तार चाब करके आपको स्टार जबा करना है तो मैं स्टार जबबा करके कर दिया है साइन में आप देखेंगे हमारा क्योंकर मैं अगर यह फ्रेसिंग से नहीं होता है तो इसका भी स्टेप है कि आप स्को कैसे सॉट आउट कर सकते हो तो मैं यह लास्ट विडियो के में करने वाला हूँ तब यह मैं देख että है कि फ्रेंड अगर हमारा यह फस्ट मेंफड till होजाता है fellows करते हैं तो यह वाई फोन है और आपके साम ने हम कर रहे हैं लाइव और देखते हैं कि फ्रेंड क्या प्रॉलम आती है सajī हो जाता है तो ठीक है नहीं होता है तो क्या करन तूल है नहीं है तो आप QPST यूज़ कर सकते हैं बाकि हमारे पास ये टूल था तो हमने ये टूल को यूज़ कर लिया गाइस तो बहुत ही सिंपल तरीके से भी हमारा ये तो यह फ्रेंट हैंग लोगो आप में प्रॉब्लम आपने देखा कि यह फोन हमारा लोगों पर था अब इसको कैसे हमने सॉट आट कि सारी चीज़ अब इस सिस्टम के फाइल ग्राइट हो रही है फिर फैनली देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम क्रियेट हो भी रहा है क सारी चीज हमें आप आपके सामने करेंगे लाइव तो यह अभी हो गाई जापने की में लगा की नहीं निकाला है फोन रिस्टार्ट हो चुका है यहां पे आप देखोगे कि FRP भी रिसेट FRP भी देंदी का रहा है इसमें FRP तो नहीं लगती है गाई बाकी यह देखिए अभी बूट हो रहा है फोन हमारा और फिर उसके बाद देखते हैं इस स्टार्टिंग आपको दिखाई दे रहा है डा लगा था उतना टाइम नहीं लगना चाहिए अगर हमारा यह मैथड काम हो गया तो उतना टाइम नहीं लगना चाहिए तो देखिए यहीं पर आकर के सेकेंड बूट पर रुक रहा था जियो फोन और यहां पर क्योंकि यह प्रॉब्लम से भी होता है जो मैं आपको बताने वाला हूँ लास्ट में भी तो यह थोड़ा सा टाइम यह अभी थोड़ा सा टाइम ले सकता है क्योंकि यह सेकेंड बूट में और फाइनली ओन हमारा हो जाएगा और वाई देखते हैं फ्रेंड बस थोड़ा सा जस्ट वेट एंड वाच यह देखें फोन हमारा कम्टेटी ओन हो चुका गाईज यह देख सकते हो तो यह मैथड हमारा यह काम हो गया यह आपका अगर स्वाप्टेर से रिलेटेड है तो हंडेट एंट एंट परसेंट आपका यह प् चुका है जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं सारी चीजें तो अब भी हम यह देखिए नेक्स्ट और एक पर क्या मांग रहा है तो गाईज यह हमारा कम्प्लेटी हो चुका है यह देखिए फैनली हमारे फोन ओन हो चुका है एप 320 यह वही मॉडल था मैं आपको भी दि माईकप्र करते हो अगर आपने माईकपे काम किया और आपने बाइपास किया या फनकुछ दूसरी माईक लगा दिया तो यह फोन आपका हैंग अर हैंग अन RAW लो universal mic लगाया हुआ है तो इसको आप remove कर दीजे और इसके बाद फिर चालू करके देखिए तो आपका problem solve हो जाएगा फिर भी नहीं होता तो एक बार आप उसको flash कर दीजेगा चली इन तीनों चीज़ों से नहीं होता है तो सीधा इसका CPU निकालिए और reballing कर दीजे तो भी इसका problem solve हो जाएगा तो आई हो भी आपको जो जान करके जो भी हमने आपको जानकारी दी है आई हो आप उससे संतु स्टोंगे तो बीटो को like subscribe share मिलते हैं किसी next video में thank you so much